औषधि, औषधियों की जानकारी में दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक और चमत्कारी औषधि के बारे में। ये जो आप औषधि को देख रहे हैं ना, इनके पत्तों को देखिए ध्यान से, इसको ज़रा सावधानी से तोड़िएगा क्योंकि इसके पत्तों का जो है इसमें दूध निकलता है। अगर इनका दूध आपकी आंखों में चला जाएगा तो आंखों की रोशनी भी जा सकती है, आंखें भी फूट सकती है। और इसके पूरे के पूरे पंचांग में भी पूरे कांटे होते हैं बड़ी तीव्र, जिसको तत् थोड़े थोड़े से ही छूने से वो आपके शरीर में घुस जाती हैं, लग जाती हैं। तो इसको ध्यान से देखिएगा पत्तों को। ये औषधि है थुहर, इसको तोड़ेंगे तो दूध पर्याप्त मात्रा में निकलेगा, मैं बता रहा हूँ। अगर आप इनके दूधों को अपने जो चेहरे पर आपको डार्क सर्कल हो जाती हैं या फिर आपको कील मुहासे, पिंपल्स, झाइयाँ, रिंकल्स, दुनियादारी जितने भी आपको चेहरे की समस्याएं हैं अगर वे हो जाती हैं तो आप इनके थुहर को, ये दूध को थोड़ा लेकर के उसमें हल्दी लगा ली और हल्दी मिला करके आप उस उस दूध दूध मिली हल्दी को अगर आप एलोवेरा के सरस में लेपन करके और अपने चेहरे पर लगाते हैं आँख बचा करके, तो आपके चेहरे की जो डार्क सर्कल हैं, जो पिंपल्स, रिंकल्स, झाइयाँ या कील मुहासे हैं, उससे ये आपको निजात दिला देगा। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा काम करता है, आप ज़रूर लगा के देखिएगा। और इसके कुछ औषधि गुणधर्म मैं बता दूंगा आपको दोस्तों। तो ये ये थुगर है, इसका दूध विरेचक होता है, दाहक और विषाक्त होता है। त्वचा पर अगर लग जाए तो लगने से तुरंत पहुंचना, अगर पहुंचा ना जाए तो छाला पड़ जाता है मुलायम त्वचा पर, इसलिए इसको बड़ी सावधानी से प्रयोग करिएगा। इसे सेवनार्थ अगर सेवन करना है अंदर तो थोड़ी सी इसकी मात्रा मधु या नमक के साथ देते हैं, ज़्यादा नहीं। काली मिर्च या चावल या चने की दाल में इसकी कई भावना देकर उसका प्रयोग वमन और विरेचन के लिए इसके दूध का प्रयोग किया जाता है। इस प्रयोग सभी गुणधर्म प्राय जो है सुरासानी एवं थुअर जैसे हैं। यह कटु तिक्त और कटु विपाक, उष्णवीर, लघु प्रभाव में रेचक तथा शोध, आद्यमान, पित्त, उदावर्त, रुधिर और विकारनाशक है। यह मछलियों के लिए मारक होता है। दोस्तों जिनको बवासीर की शिकायत है या कब्जियत रहती है, वे इस औषधि को हरड़ हरड़ को इस औषधि के दूध में भिगो करके पांच बार और फिर उस हरड़ का चूर्ण बना ली और अगर उस सौंधी हुई हरड़ को सेवन करते हैं तो वास्तव में ये आपकी बवासीर कब्जियत को दूर कर देता है। दोस्तों ये चर्म को, जो चर्म में सफ़ेद दाग हो जाता है तो उसमें ये बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा औषधि है। सफ़ेद दाग में आप इसके स्वरस को पका करके बागची तेल में लगाएंगे तो सफ़ेद दाग में भी बहुत जल्दी आराम मिलता है। दांत खाज, खुजली, पामा, छाजन, अकौता, हर्पीज और भी न जाने कितनी चर्म विकार की बीमारियों में ये रामबाण की तरह काम करता है।